गुर्णाम चडूनी जी के समर्थन में अगर उत्तर प्रदेश का जो बॉर्डर घेरा जाएगा तो वो मेरे संगठन और मेरे नेत्रत में घेरा जाएगा मैं आपसे वातने धरने होते आप आसु बैस के गोले चुटवादे पानी के फौरे लगवाते पुलिस से लठ और आप क्या से हमारी करेंगे और तुमारे में कमी रहा गई हो तुमारे इस जुलम में तुम बता दो और सरकार से मैं परदायन मंतरी हूं कि अनसे घ्रम नहीं ना मैं मुझ्ट्रे उठारी उचनता है कि सवाल कीजिए परदायन मंतरी जी से अब तो 18-18 साल के बच्चे भ एक्सपीरियंस ओल्डर हो गए हैं सब्सक्राइब करें के लिए जारी है उनके लिए इंसाफ मांगना जारी है मैं आपको बहुत पहले बोली थी जब अंदोलन को स्तगित किया था इन्होंने जूट बोल के अंदोलन को स्तगित किया लेकिन कोई बात नहीं हम बोले बाले हिंदुस्तान के लोग हैं मान जाते हैं चीजों को तो अब हम फिर से अंदोलन करेंगे 24 से पहले बड़ा अंदोलन होगा और इसकी सुर्वाद जो हो गई है ये कुरुक्षेत्र इतिहास की भूमी महाबारत की भूमी इतिहास रचने वाली भूमी से ही हो गई है सब्सक्राइब का मुदा बहुत पुराना है 1965 से चलता आ रहा हरा हरा अंदोलन में MSP को जोड़ा जाता है क्योंकि वह हमारा मूल अधिकार है एक बहादूर नेता हमारा गिरफतार हुआ है कोई ऐसी बात टैंचन लेने की जरुवत नहीं है और साबित कर दिया बाबा जी ने कि उनसे इमानदार और उनसे साहस्वान इस देश के अंदर किसान नेता बहुत सारे हैं और उनकी एक अलग एहम भूमी का है और उनका जो किरदार है वो उनी का रहेगा यही दुरबाग्या हमारे देश का की लोगतंत्र हट गया राजतंत्र और तानशा तंत्र देश में लागू कर दिया इन्होंने बस घोष्टना करनी बाकी है बड़ा में बात होंगा किसान आंदोलन इस तरफ चुरू हुआ था घाजी फूर्बोडर में आप ट्रेक्टर रेली में पहली बात दिखाई दीजी आज फिर यह आप तुर्चित्र के हाईवे पर ट्रेक्टर भी दिखाई दिये तो क्या लगता यह आंदोलन भी उसी तर और फिर उसके बाद मैं इस हर्याना जिस धर्ती पे मैं खड़ी हूँ यहां से 15,000 महिलाओं को ट्रेक्टर चलाने की ट्रेनिंग दी गई थी कि जब मैं पहली बार आई थी आंदोलन में तो मुझे इस बात की खुशी हुई थी कि महिलाओं को ट्रेक्टर चलाना भी सिखा अगर उत्तर प्रदेश का जो बॉर्डर घेरा जाएगा तो वो मेरे संगठन और मेरे नेत्रतुमा घेरा जाएगा मैं आपसे वादा करके जाती हूं यहां के लोगों से मैं यूपी से इस बात याद आई है कमेंट भी खिर रहें कुछ दर्सक की जो एमस्पी का रेट है सूरज मुखी का यूपी में क्या रेट से ले देटे नहीं है यह कभी तो कर देते उसको बावन सो कभी करते है छे आजार कभी पाच जार इनका कोई फिक्स ही नहीं है कि यह सूरज मुखी की फसल अच्छी है तो हम इसका यह दान देंगे यह थोड़ी डाउन है तो मिसका यह दान देंगे तो यह अब यह चीज़ें चालवाजी करनी तो मैं कैसे बता दू जभी आमस्पी देते ही नहीं किसान को कि एक्च्वल रेट यह क्या दे रहें देती सरकार के द्वारा कोई नहीं आएगा अभी अभी देख लीजिए आप यहां पर हम लोग इतनी देट से बैठे हुए बारात दो वज़े तक बज्जाए चली वहां पर भी कोई नहीं आया इसका मितलब सरकार नहीं बात करना चाहती वह किसानों को बदनाम करना चाह रही है आए अर भे हमें घ्यान वगार रहे है यह सिक्षा मंतरी कितरा पड़ा हुआ तुमारे हरियान का सिक्षा मंतरी क्लसा पूछा अपने के कि लड़की से जो देश की आवाज उठाए एक गरीब किसान का बालक आवाज उठाए तो उससे मैं आप हां जी क्या MSP चाहिए अभी ये गुर्णाम चडूनी जी वाला जो मुद्दा हुआ है आप सबसे पहले मेरा पेज चेक करना मैंने उनके लिए वाज उठाई और फिर हमने 11 तारिक में कल प्रोग्राम भी रखा था और हमारे साथ में उनका एक्सिडेंट होगा इस वजह से हमें वो इस्ताइब करन अब इस चीज के लिए जब भी आदेश हमें दिया जाएगा चडूनी जी गुरुप के तरफ से मिटिंग की में दिया जाएगा तो हम अपने बॉर्डर को यूपी के सबसे पहले गेरेंगे यह वादा मैं आप से लिए जिसकी उतर गई लोई उसका क्या करेगा कोई गाव हमने बता दिया ना यह सेवा में तुम्हारे कमी रह गई आप हमारी बात नहीं सुन रहे हो दूसरी बात आप जितने अंदोलन होते जितने धरनी होते आप आसू गैस के गोले चुटवा दे पानी के फौरे लगवाते पुलिस से लठ बजवाते बुजर का सी साल के इन पर दंडे पिटवाते और आप क्या सेवा हमारी करेंगे और जो तुम्हारे में कमी रह गई हो तुम्हारे इस जुलम में तुम बता दो रोड नी रोड किसका रोड यह हमें पता है समस्य होती है लेकिन उनके अधिकार की लड़ाई हम उठा रहे हैं और उनसे माफी मांगते ह कि कुछ हग पाने के लिए थोड़ी वह समस्य होती है कि अधिकान नेता के हाथ में है क्या गूर्णाम चड़ूंजी को छोड़ना किसान नेता के हाथ में है बेटियों के बलात्तार होते हैं वो तो आवाज उठा सकते ना फैसले जो कानून बनता है वो तो सरकार बनाएग तर्थारी हूं कि नहीं कि में मुद्ध मुद्ध अठारी जनता है कि आप सवाल कीजिए परधायन मंत्री जी से देश के ग्रह मंत्री से सवाल कीजियो महीला मंत्री मंदल से बखने लगी फट्रकार तुमारा भास करका उसकी नौकरी छुट्वा थी जो सिवर्ति रानी प फिर आप समझे करनाल वाले पत्रकार जेल में और आकर्शन उपल फिर आप पूछिए ना